नमस्कार बच्चों, मैं बिनुत कुमार सी, संट दूसे फश्कुल इताड़ी, पीछले की वीडियो हमनों पढ़े थे, भारत का इतिहास, ठीके, आज हमनों पढ़ेंगे मध्य कलीन भारत, ठीके, हम बताये थे कि पढ़ेंगे आधुरिक भारत काल, लेकिन उसे परल हमनों मत्य कलीन भारत, ठीके, तिसमें परला अपता है, भारत पर अर्वों का आक्रमा, ठीके, भारत पर अर्वों का आक्रमा, कब-कब ये थे, देखें, हजरत मुहम्मद की मृत्यू, लगभग, 632, इस्री के उपरांद, 6 बर्षों के अंदर ही, कितने बर्षों के अंदर, 6 बर्षों के अंदर ही, उनके उत्राधिकारियों ने, उनके उत्राधिकारियों ने, मुहम्मद, हजरत मुहम्मद की, उत्राधिकारियों ने, सीरिया, वाला देश है, सीरिया, ठीथे, उसके बाद मिस्र, उतरी अफ्रि जीत लिया। देखें किन देशों को जीता है। हाजरत मुहम्मद तो हाजरत मुहम्मद जो है सीरिया। हाजरत मुहम्मद ने सीरिया, मिस्र और उतरी अफ्रिका, स्पेन एवं इरान को जीत लिया। उसस में खलीफा समराज्य फ्रांस के लायर नाम कर्ष्थान से लेकर आक्सस एवं काबुल की नदी तक फैल गया। और इसलाम धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए सिंध पर आक्रमर किया है। हजाज के भर्तिजे एवं दमाद मुहम्मद बिन कासिम क्या थे हजाज के भर्तिजे एवं दमाद थे ने 17 वर्ष की अवस्था में लगभग 712 इस्वी में सिंध को जीता सिंध को कब जीता है 712 इस्वी में कितने वर्ष की अवस्था में 17 वर्ष की अवस्था में 712 इस्वी में सिंध को जीता था सिंध कासिम 715 इस्वी में वापस अपने देश लट गया कासिम अपने देश को लटा तो 1715 इस्वी में अरब वासियों ने चिकित्सा, दर्षन सास्त, नचत्र विज्ञान, गणेत, वरित में दस्मल परणाली एवं सासन प्रबंद की सिक्षा भर्तियों से ही ग्रहन किया किसे ग्रहन किया? सिक्षा भर्तियों से ही ग्रहन किया ठीके, उसी समें, जब वो सिक्षा ग्रहन किये, उसी समें चरक, सहिता एवं पंच, तंत्र ग्रहन्थों का अरबी में अनुबाद किया गया अरवी में अनुबाद किसा गया है चरक साहिता देलते हैं चरक साहिता और पंच तंत्र पंच तंत्र जो ग्रम थे था उसको क्या किया अरवी में उसको अनुबाद किया गया ठीखे तो ये था मद्यकली भारत पर अरवो का आक्रमार के बारे में अब हम आगे पढ़ते है थुरा सा वो है आपका भारत पर तूर्की आक्रमर ने भारत पर आक्रमर एक बिसाल मुस्रीम समराज के अस्ञापना करने के उधिश से के थी तुर्की जो थे भारत प्राक्रमा के थे किस उदेश से तो उत्र हो जाएगा कि एक बिसाल मुस्लिम समराज की अस्थापना करने के उदेश से क्या किया था आक्रमा किया था किस पे भारत पे भारत पर आक्रमा करने वाला पहला तुर्की मुसल्मान सुबुक्त गीन दिखा हुआ है सुबुक्त गीन था ठीके उसके बाद अबलाव जाएगा आपका है गर्जनी समराज का स्थापक अलपत गीन एक नाम है नामक एक टुर्क सरदार था ये क्या था नामक एक टुर्क सरदार था अगला है अबका 977 इस्वी में सुभुक्त गीन ने गजनी पर अधिकार कर लिया यह जो था यह जो था कब 977 इस्वी में गजनी पर अधिकार कर लिया ठीक है अगला है उसने हिंदु वासी वन्स के सासक यह जो था सुभुक्त गीन क्या था उसने हिंदु साही वन्स के सासक जैपाल को किसको जैपाल को क्या किया 986 इस्वी में आकरमा कर हराया था ठीके सुभुक्त गीन की मृत्व के बाद यानि कि जो अब इसकी मृत्व हुई किसकी सुभुक्त गीन की उसकी मृत्यू के बाद उसका फुत्र एवं उत्रादिकारी महमुद गर्जनी कौन था इसका क्या था महमुद घर्जनी आप इसका नाम सुने होगे क्या था गर्दी पे बैठा ठीके यह था आज का वीडियो अब उमिन करते हैं कि आप लोगों स भारत पर आक्रमा करने वाला पहला तुर्की मुसल्मान कौन था? ठीके दूसरा प्रस्ट न हो जाएगा कि कासिम ने किस इस्वी में अपने देश लोटा? ठीके ये दो प्रस्ट आपका है आज की विल्यों में इतना ही धन्य बाद